हेलो फ्रेंड्स नमस्कार मैं सुब्रेकास पांडे अपने योट्यूब चैनल मुजू की स्टुडेंट में आपका स्वागत करता हूं करता हूं हेलो फ्रेंड्स नमस्कार मैं सुब्रेकास पांडे अपने योट्यूब चैनल मुजू की स्टुडेंट में आपका स्वागत करता हूं और जो लोग हमारे इस चैनल पर नए जुड़े हैं उन्हें मैं वेलकम कहता हूं और जो यह वीडियो पहली बार देख रहे हैं उनसे रिकेस्ट करता हूं कि वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हो सके तो वीडियो को सेयर कर दें और हाँ बेल आइकोन को जरूर दबा दें ताकि हमारे अंगले आनी वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके थेंक्यू अब हम चलते हैं अपने आज की वीडियो की तरफ तो दोस्तों मैंने अभी इसके पहले जो वीडियो डाला था उस वीडियो में कुछ लोगों ने कमेंट्स किया था कुछ कमेंट्स मैंने आपको बता रहा हूँ मैं चेतन हैं, चेतन कहे रहे हैं कि सर कोई सौंग के उपर वीडियो बनाए और किसी गाने के उपर आप बजाते हुए पूरा वीडियो बजाएं तो चितन मैं आपसे कहना चाहूंगा कि किसी गाने को उपर अगर मैं ढोलक बजाता हूं तो हमें copyright का issue आता है और उसे हमारी channel को problem होती है और वो benefit नहीं मिल पाता है जो हमें मिलना चाहिए तो please किसी गाने के साथ मैं बजाने के लिए ना कहें हाँ किसी गाने को आप explain करने के लिए के सकते है मैं आज एक गाने को explain करूँगा जो हमारे subscriber है सचिन कुमार इन्होंने लिखा है कि हमें आपका सिखाना बहुत अच्छा लगता है और सचिन आंगे लिखते हैं कि इनकी एक फर्माई से उनका एक गाना है पापा मैं छोटी से बड़ी हो गई क्यों बहुत ही अच्छा गाना है मुझे भी ये गाना बहुत पसंद है और इस गाने का पेटरन भी थोड़ा अलग है दादराताल है तो सचिन जी ने जो ये कहा है कि ये गाना मतलब पापा मैं छोटी से बड़ी हो गई क्यों तो आज हम इसी गाने को एक बार सुनते हैं और देखते हैं कि इसमें कैसे धोलक बजा हुआ है चुकि वीडियो बहुत बड़ी हो जाएगी सारे पेटरन बजा पाना बहुत मुस्किल है तो मैं आज इसका सुरू का लाइन जो है जिसको हम इस्था ही कहते हैं वो बजा के दिखाऊंगा और नेक्स वीडियो में फिर कभी आँगे के पेटरन मैं बजाऊंगा तो चलिए पहरे सुनते हैं उस गाने को उस गाने में बजा क्या हुआ पापा मैं छोटी से बड़ी हो गई क्यूं पापा मैं छोटी से बड़ी हो गई क्यूं पापा की निगाओं में मम्ता की बाओंगे पापा की निगाओं में मम्ता की बाओंगे कुछ दिनों और रहते तो क्या भी घड़ जाता एक हमारे सब्सक्राइबर है कपिल मोनू और वो कहते हैं कि सर ढोलक कैसे मिलाते हैं दूसरा क्वेस्चन था आपका कि छल्ला पहन कर थपकी कैसे लगाएं तो मैं तो छल्ला पहन कर ही थपकी लगा रहा हूं वीडियो में तो आप थपकी लगाने का यह थपकी लगाने का यह थपकी लगाने का तरीका होता है देखिए तो मैं तो इस समय छल्ला पहना वहा हूं और थपकी लगा रहा हूं पर छल्ले की आवाज तो थपकी के साथ नहीं आ रही है तो आप इसको प्रेक्टिस करिए और आपका यह सही हो जाएगा मैंने इसके उपर वीडियो बनाया हुआ है जिन्दा रहने के लिए तेरी कसम एक मुलाकात जरूरी है सनम इस फिल्म का यह पैटर्न है हमारा जो यह स्वांग है पापा मैं छोटी से बड़ी हो गई क्यूं अब हम इसको सीखते हैं कि इसको बजाना कैसे है तो दोस्तो इसका वीडियो भी मैंने डाला हुआ है दादरा ताल का यह ठेका है जिसे गाना है आकियों के जिरोखे से है न वही पैटर्न है इसमें पर काफी लोग इसमें कंफ्यूज होते हैं क्योंकि इसका बाया थोड़ा अलग टाइप का चलता है तो एक बार मैं इस गाने का पैटर्न आपको एकदम स्लो सिखाता हूं जो हमारा पुराना पैटर्न है पहले वह देख लीजिए आप जिसे गाने यह दौलत भी ले लो सौरत भी ले लो भले छीने लो मुझसे मेरी चवानी ठीक है गम उठाने के लिए मैं तो नहीं यह भी वही पैटर्न है बस थोड़ा सा चें रहे हैं कि तो इसलिए कन्फूसन हो रहा है तो उसको बजाना कैसे दिखिया कर दो दिन और चीता नाना ची ढाट, तिन और चीता नाना, चीते ताट। यह म्यूजिक तक जो फस्ट म्यूजिक आता है M1 उसके पहले तक दोलक में यह पेटर्न बजा हुआ है दो पेटर्न यह है एक तो पहले दो बार का है फिर एक सीधा सीधा चलता है और एक पीक अप है साथ में यह एक पीक अपने तो अगर आपको कोई दिक तक तो मैं थोड़ा सहौर आपको बताता हूं इसको देखिए धित धिन्ता, पहले जा रहा है, धित धिन्ता, धित धिन्ता, चित ता ता ता, धित धिन्ता, चित ता ता ता, धित धिन्ता, चित ता ना ना चिक चिक ता चिक धिन्ता, धित धिन्ता, चिक ता ना ना चिक चिक ता चिक धिन्ता, मुझे विस्वास है कि आपको ये पैटन समझ में आ गया होगा कि आता की आता है